हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है permutation and combination part two. इससे पहले हमने पार्ट वन कर लिया, अगर आप लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप पहले पार्ट वन देख लें, उसके बाद देखेंगे पार्ट टू। देखिए पार्ट टू में आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं वर्ड्स, अल्फ़ाबेट्स वाले जो permutation के क्वेश्चन हैं वो सारे आज हम देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहता हूँ मैं आप लोगों से कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन होगा सब्सक्राइब का, उसे करके हमें सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। तो permutation combination में आज का जो चैप्टर है उसके अंदर है वर्ड्स वाले क्वेश्चन। जितने भी वर्ड्स वाले क्वेश्चन हैं A B C D E F, ठीक है, एक तरीके से ये जो जितने भी वर्ड वाले क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। उससे पहले आप लोगों को एक चीज़ समझना होगा, फैक्टोरियल, ठीक है। तो फैक्टोरियल क्या होता है वो देखना पड़ेगा आपको। तो फैक्टोरियल देखिए, ज़ीरो फैक्टोरियल का मान क्या होता है, वन होता है, ये आपको याद रखना है। वन फैक्टोरियल होता है वन, टू फैक्टोरियल क्या होता है टू, इसका मतलब है कि टू इंटू वन, ठीक है। थ्री फैक्टोरियल क्या होगा, इतना आप जानते ही होंगे, three into two into one, तो क्या हो जाएगा ये सिक्स। ऐसे ही फोर फैक्टोरियल क्या होगा, four into three into two into one, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा चौबीस। इसी प्रकार फाइव फैक्टोरियल को निकालना पड़ेगा आपको, तो फाइव फैक्टोरियल क्या हो जाएगा यहाँ पे वन ट्वेंटी, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ से इसमें क्या कर दीजिए, पाँच का मल्टीप्लाई कर दीजिए। उसी प्रकार इसमें क्या हो जाएगा सिक्स फैक्टोरियल में सेवन ट्वेंटी, सेवन फैक्टोरियल में क्या हो जाएगा फाइव ज़ीरो फोर ज़ीरो, ठीक है। इस प्रकार आपको सारे फैक्टोरियल, जितने भी फैक्टोरियल हैं वो सारे याद होने चाहिए। ये निकाल निकाल भी सकते हैं आप, याद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसी पर आधारित कुछ क्वेश्चन। तो देखिए पहला वाला क्वेश्चन बोल रहा है कि ऑरेंज को, ऑरेंज जो शब्द है उसको व्यवस्थित कितने तरीके से हम कर सकते हैं, ठीक है। व्यवस्थित का मतलब है कि इसको किसी भी प्रकार लिखा जा सके, पहले आर आ जाए या पहले ए आ जाए, पहले एन आ जाए, पहले जी आ जाए, पहले ई आ जाए, यानी कोई मीनिंग या बिना मीनिंग के कितने प्रकार से हम इसको अरेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा क्या हुआ है, O R A N G E, orange लिखा हुआ है। अब इसको हम कितने प्रकार से अरेंज कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये कितने वर्ड हैं, छः वर्ड है। तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स फैक्टोरियल, और सिक्स फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है सेवन ट्वेंटी। तो यही इसका आंसर है, ठीक है। सेवन ट्वेंटी तरीके से हम इसको अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए करना क्या है, कुछ नहीं करना है, गिनिए इसको, छः है तो सिक्स फैक्टोरियल और सिक्स फैक्टोरियल का मान। तो ये इतने तरीके से 720 तरीके से हम इसको अरेंज कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें बोल रहा है कि how many word can be made by apple with और विदाउट मीनिंग। देखिए एप्पल जो है A double P L E, apple जो वर्ड है इसको मीनिंग और बिना मीनिंग के कितने प्रकार से हम जमा सकते हैं। तो देखिए कितने प्रकार से जमा सकते हैं, देखिए कैसे करना है। देखिए गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच। देखिए यहाँ पर कितना है, फाइव फैक्टोरियल। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देखिएगा कि यहाँ पर क्या है, वर्ड रिपीट है, तो रिपीट वर्ड को हम नीचे में क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो देखिए कौन कौन से वर्ड रिपीट है, तो ये पी जो है ये दो बार है, ठीक है। तो जब पी दो बार है तो हम इसको यहाँ पर टू फैक्टोरियल करेंगे और इसको डिवाइड कर देंगे, तो इससे जो निकलेगा ये इसका आंसर हो जाएगा। देखिए फाइव फैक्टोरियल बराबर क्या होता है, वन ट्वेंटी, टू फैक्टोरियल बराबर टू, तो इसको इससे काट देंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी। तो ये दो प्रकार के जो क्वेश्चन है जो हमने पहले किया, देखिए उसमें कोई वर्ड रिपीट नहीं हो रहा था, इसके अंदर में दो वर्ड रिपीट हो रहे थे, तो रिपीट वाले को क्या करना है, यहाँ नीचे लाकर इसको डिवाइड कर देना है। देखिए और कुछ क्वेश्चन बनाएंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए देखिए मैंगो सेम है क्वेश्चन, यही करना है कि इसको कितने प्रकार से अरेंज कर सकते हैं। तो देखिए क्या लिखा है, M A N G O mango, एक दो तीन चार पाँच। देखिए क्या लिखा है, तो फाइव फैक्टोरियल। तो फाइव फैक्टोरियल का आंसर कितना था, कितना होता है फाइव फैक्टोरियल, वन ट्वेंटी। तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब देखते हैं मैनेजमेंट। तो देखिए मैनेजमेंट के अंदर में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन फैक्टोरियल, ठीक है। अब नीचे में देखिए क्या क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे वर्ड रिपीट हो रहे हैं। तो देखिए ए रिपीट है, है ए रिपीट, ए है दो बार, ठीक है। उसी प्रकार एन है दो बार, उसी प्रकार ई है दो बार, ठीक है, उसी प्रकार एम है दो बार। तो देखिए दो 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 कितने हो गए, two factorial into two factorial, और क्या है टू फैक्टोरियल और टू फैक्टोरियल। चार, चार जो वर्ड है, देखिए एम दो बार है, ए दो बार है, एन दो बार है, ठीक है, और ई दो बार है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर टेन फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, ten into nine into eight into seven into six into five into four into three into two, और नीचे में क्या है, नीचे में two into two into two into two, तो टू से टू कट गया, ठीक है। फिर ये दो से ये दो दूनी चार कट गया, ठीक है। फिर ये दो से ये दो कट गया, ठीक है। फिर ये दो से इस, इसको काट दीजिए। अब इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो मल्टीप्लाई करने के बाद में जो भी आएगा वो इसका क्या हो जाएगा आंसर। तो देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद में आएगा बाईस हज़ार छः सौ दो लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ, ठीक है।
तो ये इसका आंसर होगा। आप इसको कैलकुलेशन कर सकते हैं कैलसी से, ठीक। बनेगा इसी प्रकार, जितने भी रिपीटेड वर्ड है वो नीचे आ जाएंगे और जो टोटल वर्ड है वो ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। उसका फैक्टोरियल कर लीजिएगा। देखिए बनाना का करते हैं तो बनाना में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये क्या हो जाएगा सिक्स फैक्टोरियल ऊपर, रिपीटेड जितना भी है वो नीचे हो जाएगा। तो देखिए रिपीटेड क्या है, ए एक दो तीन बार है, ठीक है, तो थ्री फैक्टोरियल, और क्या है एन दो बार है तो टू फैक्टोरियल, ठीक है। अब इसको कर लीजिए तो सिक्स फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, सिक्स फैक्टोरियल होता है सेवन ट्वेंटी, नीचे में क्या होगा थ्री फैक्टोरियल का मतलब होता है सिक्स, टू फैक्टोरियल का मतलब टू, टू से इसको काट दीजिए तो क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी, और सिक्स से इसको काट दीजिए तो ये हो जाएगा साठ। तो ये हो गया इसका आंसर। देखिए समझने की बात यह है कि ऊपर में जितने भी यहाँ पे वर्ड हैं एक दो तीन चार पाँच छः, ऊपर आप सिक्स फैक्टोरियल, नीचे जो रिपीट हो रहे हैं उसको लिख दिए। देखिए एन ए एक दो तीन बार है तो तीन फैक्टोरियल, एन दो बार है तो दो फैक्टोरियल, इसको डिवाइड कर दीजिए तो आ जाएगा आपका आंसर। देखिए एक और करके देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। देखिए ये है इलेवन फैक्टोरियल। इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आता लेकिन फिर भी मैं आपको एक समझा देता हूँ। अब इसके अंदर देखिए रिपीट क्या क्या हो रहे हैं, तो देखिए आर दो बार है, एक और एक दो बार, तो यहाँ क्या हो जाएगा टू फैक्टोरियल नीचे में, और क्या दो बार है, तीन बार है। देखिए क्या तीन बार है, ओ तीन बार है, एक दो और तीन, और बाकी कुछ रिपीट नहीं है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री फैक्टोरियल। आप इसका कैलकुलेशन करेंगे तो ये आ जाएगा three three two six four double zero. तो देखिए ब-, इतना बड़ा भी आंसर हो सकता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। तो आप इस तरीके से इनको बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि हम लीडर से हम कितने ऐसे शब्द बना सकते हैं जिसमें स्वर एक साथ हो, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप बहुत अच्छे से समझेंगे। क्या बोल रहा है वो, leader, L E D E R, leader से हम कितने ऐसे शब्द बना सकते हैं जिसमें स्वर एक साथ हो, यानी वॉवल क्या हो, एक साथ हो। तो देखिए इसको बनाने का एकदम सिंपल सा तरीका है कि हम पहले इसके अंदर से वॉवल निकाल लेते हैं। तो वॉवल क्या क्या है, ई, ठीक है, L E D, L E A है यहाँ पे, तो ई ए और ई ये क्या है, स्वर है, तो इनको आप एक बॉक्स में रखेंगे, फिर प्लस, फिर बाकी जो बचा है उसको आप दूसरे बॉक्स में रख दीजिए। तो बाकी क्या क्या चीज़ बचा है देख लीजिए। तो बाकी बचा हुआ है एल, डी और आर, ठीक है। तो ये जो टोटल है ये है एक, ठीक है, इसको आप ऐसे जोड़ेंगे। ये टोटल जो स्वर हैं या जो वॉवेल हैं, वॉवेल जो हैं या स्वर जो हैं, इनको आप एक जोड़ेंगे और इनको आप जोड़ेंगे कितना, एक, दो और तीन, तो ये है तीन। अब इन दोनों का टोटल कर लीजिए तो एक और तीन कितना हो गया, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर फैक्टोरियल। ठीक है, और यहाँ पर आप गिनिए एक, दो, तीन, तीन जो स्वर हैं तो वो हो जाएगा थ्री फैक्टोरियल। ठीक है, अब देखिए रिपीट अगर हो रहा होगा तो रिपीट को नीचे, तो ई दो बार है तो टू फैक्टोरियल नीचे आ जाएगा। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए। देखिए फोर फैक्टोरियल होता है चौबीस, थ्री और टू, तो ये क्या हो गया बारह, बारह छिंग बहत्तर, तो ऐसा बहत्तर बार होगा। ठीक है, एक साथ बहत्तर बार आएंगे। इसको एक बार फिर से समझिए, देखिए अच्छे से समझिएगा। देखिए इसमें हो क्या रहा है, तो एक वर्ड है L E A D E R, leader. अब इसमें क्या करना है हमको, ऐसे कितने शब्द बना सकते हैं जिसमें स्वर एक साथ हो, वॉवेल कम्स टुगेदर। ठीक है, स्वर एक साथ होने चाहिए। तो देखिए ये क्या करना है हमको, स्वर जितने भी हैं वो लिख लीजिए। स्वर यानी वॉवेल जो है वो लिख लेते हैं। तो ई, ए और ई, इनको आप एक ब्रैकेट में रख दीजिए और एक कैलकुलेट करिए, एक जितने भी स्वर होंगे वो एक कैलकुलेट होगा। उसके बाद यहाँ पर जो भी बचा हुआ है एल डी आर, ये एक दो तीन कैलकुलेट होगा। तो तीन और एक यहाँ पर हम चार फैक्टोरियल, और जो स्वर है उसको लिखे एक दो तीन स्वर, और नीचे में करेंगे हम जितने भी रिपीट हो रहे हैं, तो ए ई दो बार रिपीट हो रहा है तो ये टू। ठीक है, अब ये हो जाएगा चौबीस इंटू सिक्स इंटू टू, तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू। ठीक है, इसको एक दो बार बनाएंगे तो आपका बहुत आसानी से हो जाएगा। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसी प्रकार स्वर वाले क्वेश्चन में ये बनाना को हमको बनाना है। ठीक है, तो बनाना को कैसे बनाएंगे, देखिए यहाँ पर जो स्वर है उसको आप पहले लिख लीजिए। तो यहाँ पर क्या स्वर है, ए, ठीक है, फिर ए और फिर ए, तीन बार ए है, इसका मतलब ये एक बॉक्स में इसको वन कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद में दूसरे बॉक्स में लेंगे हम जो बचा हुआ है, तो क्या बचा हुआ है यहाँ पे, तो बी एन और एन बचा हुआ है, एक दो तीन, इसको लेंगे तीन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टोटल तीन और एक चार फैक्टोरियल। फिर क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर एक दो तीन स्वर है तो यहाँ पर थ्री फैक्टोरियल। अब यहाँ पर रिपीट देखते हैं, तो रिपीट क्या है, तो रिपीट देखिए एक दो तीन रिपीट है तो तीन फैक्टोरियल। अब यहाँ पर देखिए दो बार एन रिपीट है तो दो फैक्टोरियल। ठीक है, तो आप इसका कैलकुलेशन कर लीजिएगा, तो कैलकुलेशन करने के बाद में आ जाएगा आंसर आपका बारह। ठीक है, इसी प्रकार देखिए ऑप्टिकल में, तो ऑप्टिकल में देखिए कितने स्वर हैं, तो ओ आई और ए, ठीक है, इसको एक ब्रैकेट में, इसका एक, और जो बचा हुआ है उसको आप दूसरे ब्रैकेट में, क्या बचा हुआ है, पी बचा हुआ है, टी बचा हुआ है, सी बचा हुआ है और एल बचा हुआ है। तो ये कितने, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर टोटल कितने हो गए, तो ये हो जाएगा फाइव फैक्टोरियल। स्वर कितने हैं, तो तीन है, तीन फैक्टोरियल। अगर इसके अंदर रिपीट हो रहा होगा तो रिपीट, देखिए कुछ रिपीट हो रहा है क्या, तो रिपीट नहीं हो रहा। तो आप क्या करिए, फाइव फैक्टोरियल का मीन्स होता है वन ट्वेंटी और थ्री फैक्टोरियल तो सिक्स, तो ये हो जाएगा सेवन ट्वेंटी, इसका आंसर हो गया सेवन ट्वेंटी, ठीक है। उसी प्रकार इसमें भी देखिए वॉवेल कम कैसे करेंगे, तो आई, ठीक है, ए, यू और ई, ये स्वर है, इनको एक बॉक्स में एक कैलकुलेट। उसके बाद में दूसरे बॉक्स में रखेंगे हम, क्या रखेंगे, S G N T R, ये दूसरे बॉक्स में। ये कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो टोटल कितने हो गए, सिक्स फैक्टोरियल। अब इंटू में क्या हो जाएगा यहाँ पे, A E I O four factorial. अब देखिए रिपीट कुछ नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, seven twenty into twenty four. तो अब इसका मल्टीप्लाई करके यहाँ पर आंसर लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा सेवनटीन टू यानी one seven two eight zero, ठीक है। तो इस प्रकार ये आंसर हो गया। तो देखिए वॉवेल कम टुगेदर, यानी ये क्वेश्चन क्या था, देखिए एक बार क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि लीडर से हम ऐसे कितने शब्द बना सकते हैं जिसमें स्वर एक साथ हो, ठीक है, स्वर एक साथ होने चाहिए। तो ये सारे क्वेश्चन स्वर एक साथ होने के हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि शब्द एडजस्ट के अक्षर, ठीक है, शब्द एडजस्ट के अक्षर कितने विभिन्न प्रकारों से क्रमबद्ध किए जा सकते हैं ताकि स्वर एक साथ नहीं आए। इससे पहले जो हमने किया वो स्वर एक साथ थे, अब स्वर एक साथ नहीं आने चाहिए। तो यहाँ पर दिया हुआ है एडजस्ट, ठीक है, तो इसमें स्वर एक साथ नहीं आने चाहिए, ठीक है, ताकि स्वर एक साथ नहीं आए। तो अब इसमें हमको करना क्या है, देखिए ये जो जितना भी टोटल लिखा हुआ है पहले हम इसको निकाल लेते हैं, यानी इसको अरेंज कर लेते हैं। तो ये कितने प्रकार से अरेंज होगा, तीन चार पाँच और छः। तो ये कितने प्रकार से अरेंज होगा, सिक्स फैक्टोरियल। तो सिक्स फैक्टोरियल पहले हमने अरेंजमेंट में पढ़ा था, सिक्स फैक्टोरियल का मतलब मान क्या होता है, सेवन ट्वेंटी, ठीक है। इसके बाद देखा हमने कि वॉवेल कम टुगेदर, तो वॉवेल कम टुगेदर और टोटल अरेंजमेंट दोनों को आप माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वॉवेल एक साथ नहीं आएंगे। तो अब इसके बाद हम निकालेंगे वॉवेल एक साथ आने वाला। तो देखिए इसके अंदर स्वर कितने हैं, तो ए है और यू है, तो इन दोनों को आप एक साथ रखिए और इसको एक बना दीजिए। अब उसके बाद में देखिए यहाँ पर क्या क्या बच रहा है, इस डब्बे के लिए तो डी बच रहा है, जे बच रहा है, एस बच रहा है और टी बच रहा है। इसका मतलब ये हो गया चार। तो यहाँ पर टोटल कितना हो गया? फाइव फैक्टोरियल, यहाँ पर टू फैक्टोरियल। अगर रिपीट हो रहा होगा तो रिपीट, तो रिपीट नहीं हो रहा है यहाँ पर कुछ, तो ये क्या हो गया वन ट्वेंटी इंटू टू, तो कितना हो गया यहाँ पर टू फोर्टी। अब क्या करिए, इसमें बोला गया है कि क्रमबद्ध ना होने चाहिए, स्वर क्रमबद्ध ना, तो ये स्वर क्रमबद्ध है तो इसमें से क्या कर दिए, इसको माइनस कर देंगे तो वो क्रमबद्ध वाले निकल कर आ जाएंगे। ठीक है, तो सेवन ट्वेंटी से टू फोर्टी माइनस कर दीजिए तो कितना जाएगा यहाँ पर फोर एट्टी। ठीक है, तो ये है क्रमबद्ध नहीं होंगे फोर एट्टी। ठीक है, क्या करना है देखिए, पहले इनका अरेंजमेंट निकाल लीजिए, तो अरेंजमेंट क्या हो गया सिक्स फैक्टोरियल, तो सेवन ट्वेंटी। उसके बाद इनके स्वर निकाल दीजिए जो एक साथ होंगे, तो ये स्वर निकाल लिए जो एक साथ है। अब इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो जो एक साथ नहीं है वो यहाँ पर आ जाएंगे। ठीक है, क्या करना है इसमें से टोटल नंबर ऑफ वेज, यानी जितने हमने निकाले माइनस करना है वॉवेल कम टुगेदर। ठीक है, वॉवेल कम टुगेदर को माइनस कर देना है। टोटल कितना है तो सेवन ट्वेंटी और वॉवेल कम टुगेदर कितना है तो टू फोर्टी। अब इसमें से माइनस करना है इसको तो ये हो जाएगा फोर एट्टी। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। चलिए इसी प्रकार के कुछ और क्वेश्चन करके देखते हैं, जिससे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ मशीन, तो देखिए मशीन में क्या करेंगे, पहले हम निकालेंगे इसका टोटल अरेंजमेंट। तो टोटल अरेंजमेंट के लिए क्या करना है, इसको गिनिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये हो जाएगा सेवन फैक्टोरियल। तो सेवन फैक्टोरियल क्या होता है, ये होता है फाइव ज़ीरो फोर ज़ीरो। ठीक है, अब इसके बाद क्या निकालेंगे इसके अंदर, वॉवेल कम टुगेदर। तो देखिए वॉवेल क्या है इसके अंदर में, तो आई है, ई है और ए है। ठीक है, ये हो गया एक बॉक्स में और एक कैलकुलेशन हो जाएगा इसका, एक गिनाएगा ये। ठीक, अब उसके बाद में क्या बच गया, तो जो बचा हुआ है वो इस बॉक्स में, तो एम बचा है, ठीक है, एच बचा है, सी बचा है और एन बचा है। तो ये हो गया टोटल चार, तो चार और एक कितना हो गए पाँच फैक्टोरियल। अब इनटू में जो ये वॉवेल है ये, तो ये कितने हैं थ्री फैक्टोरियल। कुछ रिपीट हो रहा है तो नहीं हो रहा है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वन ट्वेंटी इंटू सिक्स, तो ये हो जाएगा सेवन ट्वेंटी। अब क्या करना है, तो five zero four zero minus क्या हो जाएगा सेवन ट्वेंटी, तो हमारा आंसर आ जाएगा फोर थ्री टू ज़ीरो। ठीक है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है, आसान। ठीक है, उसी प्रकार देखिए अलीगढ़ जो लिखा हुआ है, तो इसमें क्या करना है, पहले वर्ड गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये क्या हो जाएगा सेवन फैक्टोरियल। देखिए अगर कुछ रिपीट हो रहा हो तो नीचे कर दीजिएगा, तो देखिए इसके अंदर रिपीट क्या हो रहा है, ए दो बार है, तो क्या हो जाएगा टू फैक्टोरियल नीचे आ जाएगा, जिससे डिवाइड कर देंगे हम। सेवन फैक्टोरियल का मतलब होता है फाइव ज़ीरो फोर ज़ीरो, नीचे टू फैक्टोरियल का टू, तो ये हो जाएगा टू फाइव टू ज़ीरो। ठीक है, अब इसके अंदर हमको स्वर निकालने हैं, तो देखिए ए आई और ए ये क्या है? स्वर है तो इसको हम एक कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद यहाँ जो बचा हुआ है उसको लिख लेते हैं। तो देखिए बचा हुआ क्या है? एल जी आर और एच ठीक है, हो जाएगा टोटल चार। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? फाइव फैक्टोरियल इंटू ये जो तीन फैक्टोरियल स्वर वाले। अब नीचे देखिए कुछ रिपीट हो रहा है तो ए दो बार है तो रिपीट का रिपीट, ठीक है। तो वन ट्वेंटी इंटू सिक्स और डिवाइड बाई में टू, तो ये क्या हो गया? थ्री सिक्सटी, ठीक है। तो आप क्या करिए, टू फिफ्टी में से यहाँ से थ्री सिक्सटी को माइनस कर दीजिए। माइनस करने के बाद में जो बचेगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो टू वन सिक्स ज़ीरो हमारा आंसर है। तो इस प्रकार वॉवेल कम टुगेदर और वॉवेल कम नॉट टुगेदर को, यानी स्वर एक साथ हो और स्वर एक साथ ना आए, इस प्रकार ये क्वेश्चन आप कर सकते हैं। और अल्फ़ाबेट का अरेंजमेंट आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये जितने भी permutation लगते हैं अल्फ़ाबेट में वो सारे आप इन इनसे कर सकते हैं। तो आप पार्ट वन और ये वाला पार्ट टू दोनों वीडियो आप देखेंगे तो आपका permutation कंप्लीट हो जाएगा। जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो सारे कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल कलर का बटन होगा, उसे आप सब्सक्राइब पर दबाकर हमें सब्सक्राइब कर लें। और बगल में बेल का आइकन होगा, उसे भी आप प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास में तुरंत पहुंच जाए। ये जितने भी permutation combination है ये व्यापम के एग्जाम में इनसे दो तीन क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो आप लोग बड़े आसानी से इनको बना लेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।